मैं हूं मीरा और आज की वीडियो में दोस्तों मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी ब्रेट सैन्वेच के रेसिपी और यह सैन्वेच बहुत ही अलग और बहुत ही टेस्टी बनते हैं अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो जरूर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए मैं बहुत अच्छे वीडियो बनाती हूं है हैल्फ रिलिटेट वीडियो कुगिंग की वीडियो तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए तो चलिए चलते हैं हम इसे जन्दिस से बनाते हैं तो फ्रेंट सबसे पहले हम एक पैन रखेंगे और इसमें यहां पर मैंने दो टेबल स्पून तेल लिया है और वन फोर्थ राई के दाने डाल देंगे अच्छे से चटकने दें दानों को और उसके बाद मैंने यहां पर डाला है वन फोर्थ स्पून जीरा और यहां पर मै मैंने इसमें सौफ डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और यह जब अच्छी तरीके से दाने फूट जाएं चटक जाएं जैसे आप देख रहे हैं वीडियो में इनको अच्छे से चटकने दे और उसके पाद हमने एक पैज ली है उसे रफली आप काट ले छो कासा भूनना है तो हम इस तरीके से पैज को हमने भून लिया है और अब हम इसमें डालेंगे कटे हुए टमाटर और इसे डाल कर बस आप हिलाते रहे थोड़ी देर तक और जब यह टमाटर और पैज इस तरीके से हाफ भून जाए बहुत ज्यादा नहीं पके हलका भून जाए तब हम यहाँ पर डालेंगे मसाले तो यहाँ पर मैंने डाला है भल्दी वन फोर्थ और एक छोटा स्पून है हाफ उतना रेड चिली पाउडर और इसमें धनिया पाउडर डाल दिया है वन फोर्थ आप इसमें गरम मसाले भी डाल सकते हैं और बिना गरम मसाले के भी यह बहुत अच्छा बनता है और इसके बाद हमें इसे अच्छी तरीके से हिला कर इसी तरीके से मसालों को और सार तो इसे कम से कम दो तीर मिनिट तक आप घिलाईए और इसके बाद ये जो आलु है आलु को उबाल कर मैश करके इसमें आपको डालना है तो बैने अल्रboys को बॉइल कर रखा था और छील कर श्ट कर लिया था तो इसमें डाल कर से अच्छे से लीक्स करना है को अब हमें से बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे तो जैसे आलो की सब्जी बनती है तो उस तरीके से एक और और दालेंगे हम इसे जितना आपको नमक कम यह ज्यादा आप जैसे लेते हैं उसे उतना नमक डालें सौधा ने साथ और अब हम इसे अच्छे से मेक्स कर लेंगे तो देखिए मैंने इसे बहुत अच्छी तवीके से मेक्स कर लिया है बिल्कुल मैंने दो स्पून का इस्तिमाल किया है क्योंकि यह नॉन स्टिक पैन है तो इस तरीके से यह अच्छे से मेक्स हो जाता है फिसलता नहीं है क्योंकि आलू है तो आलू यहाँ फिसलता है तो मैंने इसलिए दूसरा वाला भी स्पैचुला यूज कर लिया बस अब हमारी स्टपिंग बनके तयार है क्यास को आफ कर दीजिए और इसे कुछ दे ठर्णा होने दीजिए और देखिए मैंने यह ब्राउन प्रेड लिया हुआ है और यह टोटल चार प्रेड हैं और यह स्टफिंग हम इसमें लगाकर इसे हम फ्राइट कर इसे जो है तावे पर सेकेगे तो इस तरीके से अच्छे से स्टफिंग कर लें इस टफिंग जितनी अच्छी होगी सैंविच आपके उतने ही अच्छी बनेंगे और यह बहुत जल्दी बन जाता है मतलब कोई इसमें आपको चीज या आप डाल सकते हैं जितना चाहें लेकिन यह सबसे असान होता है हमेशा ज्यादा तर आलू और ब्रेड हमेशा मेली जाती है घर पर तो आप कभी भी चाहें तो इसे बनागे खा सकते हैं इसमें कम समय लगता है तो देखे बस मैंने अच्छे से भड लिया है और अब हम क्या करेंगे इसे हमने साइट में रख दिया है और अब हमें एक को गावा लेना है और बटल लाज़ी अच्छी सेख लेना है दोनों तरब से अच्छा ब्राउन कलर आ जाने दीजी और यह आप चाहें बटर में लगा के सेखें चाहें आप ओईल में सेखें पर यह बहुत ही टेस्टी बनते हैं तो बस हमारे यह जो सैंड़ीच है यह बनके तयार हो चुकी है इसी तरीके से मैंने दोनों को सेख लिय है बटर डालके तो बस यह सैंड़ीच आप देखें बनके तयार है गैस मैंने बन कर दी और आप अराम से इसे सर्फ किजिए सॉस के साथ चटनी के साथ यह आप इसे बिना सॉस और चटनी के भी खा सकते हैं बहुत टेस्टी होते हैं अगर वीडियो पसंद आई हो तो चानल को थैंक यह वेरी बच वाच वाच इस वीडियो